अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। दोस्तों sallu.children में आप सबका स्वागत है। दोस्तों आज की रेसिपी है chana daal vada की। बहुत ही इजी तरीके से झटपट से बनने वाली रेसिपी मैं आज के साथ शेयर करने वाली हूँ। चलिए दोस्तों, chana daal vada बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत है देख लेते हैं। दोस्तों ये बहुत ही जल्दी बन जाती है, बच्चों को बहुत पसंद आती है और इवनिंग स्नैक्स के साथ तो बहुत अच्छी लगती है चाय के साथ। दोस्तों आप भी इसे बनाकर एक बार ट्राई कीजिएगा। चलिए मैं इससे जिन जिन चीज़ों की ज़रूरत है बताती हूँ। मैंने यहाँ दो बड़े प्याज लिया है बारीक चॉप किए हुए, और दो hare mirch, Aadha inch adrak का टुकड़ा, दो से तीन लहसुन की कलियाँ, थोड़ा सा Kari Patta और Hara Dhaniya लिया है। इन सारी चीज़ों को मैंने बहुत ही Barik Kata हुआ है, आप देख सकते हो। और मैंने Aadha Cup bhigoee hui chana daal ली है, ऐसे दो तीन घंटे के लिए मैंने भिगो के लिया था। और Ek Bada chammach besan लिया है, स्वाद अनुसार Namak लिया है और Aadha Chhota chammach haldi powder. चलिए दोस्तों फटाफट से हम chana daal pakora बना लेते हैं। chana daal pakora बनाने के लिए सबसे पहले हमें चने को, chana daal को इस तरह से पीस लेना होगा। दरदरा दरदरा मैंने पीस लिया है। अब हम सारे चीज़ों को मिक्स करेंगे। मैंने सारी चीज़ें वन बाई वन करके यहाँ डालती जाऊँगी, आप देख रहे हो। सारी चीज़ें डालकर मैं चम्मच की मदद से अच्छी तरह से मिक्स करूँगी। मैंने इसमें पानी ऐड नहीं किया है दोस्तों, क्योंकि पहले ही प्याज में थोड़ा सा पानी रहता है और chana daal को भी हमने पीस के लिया है, इसमें भी थोड़ा सा पानी रह जाता है, इसीलिए मैंने पानी ऐड नहीं किया है। अगर आपको ज़रूरत पड़ी तो आप थोड़ा सा ही पानी ऐड कर सकते हो। मैंने इस तरह से सारे मिक्सचर को मिक्स करके लिया है। हमारी सारी चीज़ें मिक्स हो चुकी है। अब हम वड़े फ्राई करते हैं। फ्राई करने के लिए मैंने तेल गर्म करने के लिए पहले ही रख, हमारा तेल अच्छे से गर्म हो चुका है। अब हमें थोड़ा थोड़ा मिक्सचर लूँगी मैं इस तरह से गोल शेप देकर, और मैं थोड़ा सा प्रेस करके टिकिया की शेप में बनाऊंगी मैं। आप देख रहे हो मैं कैसे बना रही हूँ। इस तरह से ही ये अच्छे लगते हैं, हमें पकौड़ों की तरह नहीं डालना चाहिए, इसे एक शेप देकर इस तरह से बनाना चाहिए। मैं इसी तरह सारे पकौड़ियों को बनाकर फ्राई कर लूँगी। आप देख सकते हो तेल अच्छे से गर्म हो चुका है। मैं सारे पकौड़ियों को इस तरह बना के डाल चुकी हूँ। ये अच्छी तरह फ्राई हो रहे हैं। पाँच से छः मिनट तक एक साइड हम फ्राई करेंगे। जब एक साइड अच्छी तरह से फ्राई हो जाए फिर हम इसे दूसरी साइड पलट कर फिर से पाँच से छः मिनट तक फ्राई करेंगे। दस मिनट लग जाते हैं दोस्तों अच्छे से फ्राई होने में। स्लो फ्लेम पर फ्राई किया है मैंने, हाई फ्लेम नहीं रखा है। हाई फ्लेम रखेंगे तो हमारे पकौड़े जल जाएंगे, इसीलिए मैंने सारे पकौड़ियों को स्लो फ्लेम में ही फ्राई करके लिया है। आप देखिए सारे पकौड़ियों को मैं फ्राई कर लिया है मैंने। ये अच्छे तरह से दूसरी साइड भी फ्राई हो चुके हैं। अब हम पकौड़ियों को निकाल लेते हैं।
मैंने सारे पकौड़ियों को निकाल लिया है। ये बहुत अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। आप भी ऐसे ही बनाइएगा दोस्तों, बहुत अच्छी बनती हैं ये। कम चीज़ों में ही बहुत टेस्टी पकौड़े बनकर तैयार हो जाते हैं हमारे। इवनिंग स्नैक्स में तो ये बहुत अच्छे लगते हैं। देखिए दोस्तों, मैंने सारे पकौड़ियों को निकाल लिया है। देखने में कितने सुंदर लग रहे हैं और खाने में भी बहुत टेस्टी हैं और अंदर से अच्छी तरह से पक चुके हैं। मैं आपको दिखाती हूँ, एक पकौड़ा तोड़ के मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए, अंदर से बिल्कुल बहुत अच्छी तरह से ये पक चुके हैं, आप देख सकते हो दोस्तों। ओके दोस्तों, आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना और मेरे चैनल पर ऐसे ही बने रहिएगा। मैं और भी अच्छी अच्छी वीडियो लाती रहूँगी।